नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है छह अक्टूबर, शुक्रवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की पंद्रह बड़ी खबरें। इस न्यूज बुलेटिन के प्रायोजक हैं विनी विनी केक एंड मोर। तो सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। राजस्थान में महिलाओं के लिए खुलेंगे रोजगार कार्यालय, इजराइल मॉडल अपनाएगी सरकार, युवाओं का स्टाइपेंड बढ़ेगा, बिजली नहीं कटेगी। सुप्रीम कोर्ट ने कहा, संसद में अपमानजनक बयान देना अपराध नहीं, नहीं बढ़ेगी ईएमआई, रेपो रेट में बदलाव नहीं। किसान निधि छह हजार से बढ़ाकर आठ हजार रुपए करने की तैयारी। जयपुर में हाथी की सवारी महंगी, अब दो लोगों को घूमने के लिए देने होंगे पैंतीस सौ रुपए। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान में पहली बार महिलाओं के लिए अलग से रोजगार कार्यालय खोले जाएंगे। इसके अलावा रेगिस्तान में सिंचाई और एम्स के जैसे हॉस्पिटल्स डेवलप करने को लेकर भी गहलोत ने विजन डॉक्यूमेंट में जानकारी दी है। राजस्थान को मॉडल स्टेट बनाने के लिए लाए गए 2030 विजन डॉक्यूमेंट में मेडिकल, शिक्षा, रोजगार, खेल, खेती, सिंचाई, उद्योग, सड़क, पानी सहित हर सेक्टर में तेजी से काम करने का दावा किया गया है। वहीं युवाओं पर विशेष फोकस के साथ सोलर एनर्जी के जरिए बिजली कटौती की समस्या दूर करने का भी प्लान है। सियासी विवाद का मुद्दा बनी ईस्टर्न राजस्थान कैनाल प्रोजेक्ट को पूरा करने का जिक्र करने के साथ ही सभी पानी के प्रोजेक्ट को अब बांधों और नदियों से जोड़ने की घोषणा की गई है। राज्य सरकार सात सरकारी मेडिकल कॉलेजों को एम्स मानकों के अनुरूप बनाएगी। हर जिला अस्पताल को सेंटर ऑफ एक्सीलेंस के तौर पर विकसित किया जाएगा। मेडिकल में मॉडल स्टेट बनाने का दावा किया है। इसके लिए मेडिकल और पैरामेडिकल स्टाफ की भर्ती, प्लेसमेंट, प्रमोशन, ट्रांसफर के लिए एक मजबूत स्वास्थ्य मानव संसाधन नीति विकसित कर लागू होगी। अस्पतालों की व्यवस्थाओं में बेहतर मैनेजमेंट और सुधार के लिए पब्लिक हेल्थ संवर्ग, विशेषज्ञ संवर्ग और अस्पताल मैनेजमेंट संवर्ग का गठन किया जाएगा। झारखंड मुक्ति मोर्चा की विधायक सीता सोरेन के खिलाफ वोट के बदले रिश्वत के आरोप से जुड़े एक मामले की सुनवाई के दौरान सुप्रीम कोर्ट ने संसद में अपमानजनक बयानबाजी को अपराध मानने के प्रस्ताव को खारिज कर दिया है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सदन के भीतर राजनीतिक विरोधियों के लिए अपमानजनक बयान देना कोई अपराध नहीं है। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि सदन के भीतर कुछ भी बोलने पर सांसदों व विधायकों पर कानूनी कार्रवाई नहीं की जा सकती। संसद और विधानसभा के सदस्यों को बोलने की पूरी आजादी है। आरबीआई ने लगातार चौथी बार ब्याज दरों को साढ़े छह प्रतिशत पर जस का तस रखा है। आरबीआई गवर्नर शक्तिकांत दास ने आज शुक्रवार को मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के फैसलों की जानकारी दी। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग 4 अक्टूबर को शुरू हुई थी। आरबीआई ने आखिरी बार फरवरी 2023 में रेपो रेट बढ़ाकर साढ़े छह फीसदी की थी। तब से इसमें कोई बदलाव नहीं हुआ है। मॉनेटरी पॉलिसी की मीटिंग हर दो महीने में होती है। इस वित्त वर्ष की पहली मीटिंग अप्रैल में हुई थी।
राजस्थान मेरी जान, जीवन हुआ यहाँ आसान। राजस्थान मेरी जान, जीवन हुआ यहाँ आसान। पुरानी पेंशन लौटी है, वही हिफाजत लौटी है, रिटायरमेंट फिर से सम्मान, राजस्थान मेरी जान।
पूरा जीवन।
केंद्र सरकार पाँच राज्यों में विधानसभा चुनाव से पहले किसान सम्मान निधि की रकम बढ़ाने की घोषणा कर सकती है। अभी एक किसान परिवार को सालाना छह हजार रुपये मिलते हैं, अब आठ हजार रुपये देने की तैयारी है। इस फैसले से साढ़े आठ करोड़ किसान परिवारों को फायदा होगा। ये पैसा डायरेक्ट बेनिफिट ट्रांसफर स्कीम के जरिए मिलता है। केंद्र सरकार के सूत्रों के मुताबिक इस संबंध में एक प्रस्ताव इसी महीने केंद्रीय कैबिनेट की बैठक में लाया जाएगा। इसके लिए बढ़ने वाले खर्च और इससे जुड़े अन्य आर्थिक पहलुओं का आकलन किया जा रहा है। जयपुर में आमेर महल व हाथी गांव में हाथी की सवारी करना महंगा हो गया है। अब दो जनों को सवारी करने के लिए पैंतीस सौ रुपये देने होंगे। महावत और उसके परिवार को राहत पहुंचाने के लिए ऐसा किया गया है। पहले हाथी मालिक को साढ़े आठ सौ रुपये मिलते थे, लेकिन इस आदेश के बाद से अब उन्हें पच्चीस सौ रुपये एक राइड पर मिलेंगे। इसके अलावा हाथी गांव की एंट्री चार्ज भी पचास रुपये बढ़ाई गई है। गांव में आने के लिए देसी पर्यटकों को सौ रुपये और विदेशी पर्यटकों को तीन सौ पचास रुपये देने होंगे। बाड़मेर जिले के गुड़ामालानी क्षेत्र के लोहारवा गांव में गुड़ामालानी रोड स्थित श्री रामदेव विद्या मंदिर के कमरों में फर्जी क्लिनिक संचालित हो रहा था। फर्जी डॉक्टर ये क्लिनिक स्कूल में संचालित कर रहा था। मौके पर स्वास्थ्य विभाग की टीम जब पहुंची तो क्लिनिक में चार से पांच मरीज भर्ती मिले। मरीजों के इंजेक्शन लगाए जा रहे थे और चार से पांच भर्ती मरीजों के ड्रिप चल रही थी। क्लिनिक में कई प्रकार की एलोपैथिक दवाइयां भी रखी गई थी। सीएमएचओ डॉक्टर चंद्रशेखर गजराज ने बताया कि जिले में फर्जी डॉक्टरों के खिलाफ चलाए जा रहे अभियान के तहत और चिकित्सा एवं स्वास्थ्य विभाग के मुख्य सचिव शुभ्रा सिंह एवं कलेक्टर अरुण पुरोहित के निर्देश में ये कार्यवाही की गई। विधानसभा चुनाव की आचार संहिता लगने से ठीक पहले राजस्थान सरकार ने एक बार फिर डॉक्टर्स को बड़ी सौगात दी है। जोधपुर में डॉक्टर एसएन मेडिकल कॉलेज में मेडिकल टीचर्स को लंबे समय से अटकी हुई पदोन्नति दी गई है। चिकित्सा शिक्षा ग्रुप वन विभाग राजस्थान के संयुक्त शासन सचिव इकबाल खान ने आदेश जारी कर राजस्थान चिकित्सा सेवा नियम उन्नीस सौ बासठ के नियम चौबीस बीबी के अंतर्गत dynamic assured career progression scheme screening committee की अनुशंसा पर चिकित्सक शिक्षकों को वर्ष 2023-24 के लिए पदोन्नति दी है। ऑनलाइन बैटिंग ऐप केस में कॉमेडियन कपिल शर्मा, एक्ट्रेस हुमा कुरैशी और हिना खान को ईडी ने समन भेजा है। हालांकि इन्हें कब बुलाया गया है इसकी जानकारी अभी सामने नहीं आई है। वहीं एक्टर रणबीर कपूर ने प्रवर्तन निदेशालय को ईमेल भेजकर पेश होने के लिए एक हफ्ते का वक्त मांगा है। रणबीर को आज रायपुर के ईडी दफ्तर में पेश होना था। ईडी रायपुर के वकील सौरभ पांडे ने बताया कि रणबीर को छह नहीं पाँच अक्टूबर को पेश होना था, लेकिन वे नहीं आए। शाम पाँच बजे तक अफसरों ने उनका इंतजार किया। विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं वैसे वैसे पार्टियों की रैलियां और नेताओं के दौरे बढ़ रहे हैं। पिछले आठ दस दिन में लगातार वीआईपी नेताओं के दौरे बाड़मेर जिले में हो रहे हैं। 28 सितंबर को गुड़ा मालानी में बाजरा अनुसंधान केंद्र के शिलान्यास कार्यक्रम में उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ आए थे। इसके बाद 2 अक्टूबर को पूर्व सीएम vasundhara raje बाड़मेर, बालोतरा और चौहटन दौरे पर रही, जहां कई मंदिरों के दर्शन किए और भाजपा कार्यकर्ताओं से फीडबैक लिया। इसके बाद तीन दिन में दूसरी बार vasundhara raje गुरुवार को एक बार फिर बालोतरा दौरे पर रही। वहीं पिछले दो दिनों से आरएलपी सुप्रीमो हनुमान बेनीवाल भी बाड़मेर जिले के दौरे पर हैं और अलग-अलग विधानसभाओं में सभाएं, रोड शो कर समर्थन जुटा रहे हैं। हांगझोउ में चल रहे एशियन गेम्स के तेरहवें दिन आर्चरी के रिकर्व में अंकिता भकत, भजन कौर और सिमरनजीत कौर की तिकड़ी ने ब्रॉन्ज मेडल जीता। ब्रॉन्ज मेडल के लिए हुए मुकाबले में भारत ने वियतनाम को छह दो से हराया। इसके साथ ही भारत के अब सतासी मेडल हो गए हैं, इनमें इक्कीस गोल्ड हैं।
राजस्थान मेरी जान, जीवन हुआ यहाँ आसान। राजस्थान मेरी जान, जीवन हुआ यहाँ आसान। पुरानी पेंशन लौटी है, वही हिफाजत लौटी है, रिटायरमेंट फिर से सम्मान, राजस्थान मेरी जान।
यात्रियों की सुविधा को देखते हुए रेलवे प्रशासन ने कोटा मंडल के अलग-अलग स्टेशनों पर छह जोड़ी एक्सप्रेस गाड़ियों का ठहराव किया है। वरिष्ठ मंडल वाणिज्य प्रबंधक रोहित मालवीय ने बताया कि कोटा मंडल के बूंदी, केशवराय पाटन, दिगोद व रामगंज मंडी स्टेशन पर छह माह के लिए प्रायोगिक ठहराव किया है। वहीं जोधपुर मंडल के फुलेरा डेगाना रेलखंड पर फुलेरा सांभल स्टेशनों के बीच अनुरक्षण कार्य के कारण नॉन इंटरलॉकिंग कार्य किया जा रहा है। इस कार्य के चलते कोटा होकर जाने वाली गाड़ी जोधपुर भोपाल जोधपुर एक्सप्रेस जोधपुर से 10 अक्टूबर से व भोपाल से 11 अक्टूबर को निरस्त रहेगी। इस गाड़ी का बूंदी स्टेशन पर दो मिनट का ठहराव होगा। विश्व की सबसे खास और सुपर कार लैम्बोर्गिनी अपना साठवां बर्थडे सेलिब्रेट कर रही है। विश्व भर में इसका आयोजन हो रहा है। इंडिया में इस सेलिब्रेशन के लिए राजस्थान को चुना गया है। तीन दिन तक जोधपुर और जैसलमेर में ये इवेंट होगा। दरअसल एक दिन पहले साठ कारों का काफिला मुंबई से जोधपुर पहुंचा था। इस इवेंट के लिए देश भर के कार मालिकों को मुंबई बुलाया गया और यहां से कंटेनर में ये कारें जोधपुर पहुंची है। इसी खास मौके पर गुरुवार को उम्मेद भवन पैलेस में एक इवेंट का आयोजन भी किया गया। भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा 10 अक्टूबर को उदयपुर आएंगे। वे यहां पार्टी की संभाग स्तरीय बैठक को संबोधित करेंगे, जिसमें मेवाड़ वागड़ के प्रमुख नेता रहेंगे। पार्टी के उदयपुर संभाग प्रभारी एवं प्रदेश महामंत्री दामोदर अग्रवाल ने बताया कि राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा सुबह सवा नौ बजे हेलीकॉप्टर से कोटा से रवाना होकर सुबह दस बजे उदयपुर आएंगे। डबोक स्थित महाराणा प्रताप एयरपोर्ट पर पार्टी उदयपुर संभाग के पदाधिकारी उनका अभिनंदन करेंगे। यहां साढ़े दस बजे संभाग स्तरीय भारतीय जनता पार्टी की बैठक को संबोधित करेंगे।
जयपुर से हवाई यात्रा करने वाले इंटरनेशनल फ्लाइट्स के यात्रियों को एक बड़ा झटका लगा है। जयपुर से नियमित रूप से चल रही मस्कट की हवाई सेवा बंद हो गई है। इस फ्लाइट में यात्री भार भी अच्छा मिल रहा था। दरअसल मस्कट के लिए पिछले तीन साल से सलाम एयर फ्लाइट संचालित कर रही थी। अब एयरलाइन ने 2 अक्टूबर से फ्लाइट संचालन बंद कर दिया है। जयपुर एयरपोर्ट से जुड़े आधिकारिक सूत्रों ने बताया कि मस्कट के लिए संचालन कारणों के चलते एयरलाइन ने फ्लाइट बंद कर दी है। जयपुर से बड़ी संख्या में यात्री खाड़ी देशों की यात्रा करते हैं। राजस्थान में महिलाओं की मतदान में तो भागीदारी लगातार बढ़ रही है, लेकिन संगठन में दायित्व, चुनाव में टिकट और उसके बाद मंत्रिमंडल में भी तवज्जो कम ही मिलती आई है। अब तक के चुनावी इतिहास पर नजर डालें तो महिलाओं को पुरुषों के मुकाबले कम महत्व के विभागों की मंत्री बनाया जाता रहा है। प्रदेश में चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचने वाली महिलाओं को प्राय महिला बाल विकास, वन पर्यटन, जनजाति क्षेत्रीय विकास जैसे विभागों की ही जिम्मेदारी दी जाती रही है। प्रदेश में सीएम सहित तीस मंत्री बनाए जा सकते हैं। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।